स्वागत और अभिनंदन। कैसे हैं आप? ये वीडियो स्पेशली उन स्त्री पुरुषों के लिए बड़ी उपयोगी होने जा रही है जिन लोगों के गुप्त हिस्से में, प्राइवेट अंग में कुछ अलग-अलग तरह के संक्रमण हो गए हैं घातक, जैसे कि औजार पर दाने निकलना, फोड़ा फुंसी निकलना, चिपचिपा मैल निकलना, चमड़ी का लाल काला हो जाना, लगातार खुजली मचना, या फिर महिलाओं के भी गुप्तांग से हमेशा सफेद पानी निकलना, जरा कुछ कामुक विचार आया, संभोग की इच्छा हुआ तो स्त्री पुरुषों का चिपचिपा हुआ, चिपचिपाहट वाला पानी निकल आना, इस तरह की जो बहुत सारी बीमारियां हैं, या फिर उन स्त्री पुरुषों ने जिन्होंने बहुत से स्त्री पुरुषों से आपस में एक मिलन किया है, गुप्तांग को गुप्तांग से मिलाया है और इससे उनके अंदर बहुत तरह के संक्रमण, संचारी रोग पैदा हो गए हैं, जिसमें HIV positive हो जाते हैं। और ये बीमारी ऐसी है कि जल्दी निकलती नहीं है, मरते दम तक कहते हैं परहेज करना होता है। एलोपैथी में HIV की कोई परमानेंट इलाज नहीं है या फिर बहुत लंबा इलाज हो, लेकिन आज हम आयुर्वेदा के माध्यम से आपको आपका जो गुप्त पार्ट है और एकदम सड़ रहा है, गल रहा है, उसको स्वस्थ और बेहतर बनाने के लिए बहुत सरल और सस्ते उपाय इस वीडियो में आपको दिए जाएंगे। कुछ लोग कहते हैं कि गुरुदेव कंडोम लगा करके करें या बिना कंडोम के।
देखिए, कंडोम लगा के करें या बिना कंडोम के, ये बात भी इसी वीडियो इसी का हिस्सा है, इसलिए मैंने इस बात को यहाँ पर इंक्लूड किया है, क्योंकि ये जो कंडोम कहाँ से बना, कहाँ से आया आइडिया, आइडिया आया उन देशों से जिन देशों में खूब सेक्स करते हैं, खूब यौन संबंध मनाते हैं। अब जब खूब यौन संबंध मनाएंगे, जगह-जगह मनाएंगे और बिना कंडोम के करेंगे तो बच्चे भी पैदा होने की संभावनाएं, गर्भ ठहरने की, प्रेगनेंसी की ज़्यादा हो जाएंगी। तो इसलिए उन्होंने उपाय निकाला, फार्मास्यूटिकल कंपनियों ने उपाय निकाला कि ये जो दस्ताना जैसे हाथों में ठंड से बचने के लिए पहना जाता, ठीक इसी प्रकार से आप अपने औजार को एक दस्ताना पहना दीजिए, कवर पहना दीजिए, कवर पहना के उसमें डालिए, लंबा डालिए, क्योंकि जो झड़ेगा वो तुम्हारे उसी के थैली के अंदर रह जाएगा, तो बच्चा ठहरेगा नहीं। अब ये तो हुआ इसका एक परिणाम। दूसरा परिणाम यह है कि बहुत सारे स्त्री पुरुषों में पता नहीं किसमें कौन सा रोग हो, क्योंकि जो लोग कंडोम लगा करके करते हैं तो इन दो चीज़ों से बचने के लिए किसी को कोई संक्रमण ना हो, किसी को यौनाचारी रोग ना हो, तो उससे बचने के लिए और गर्भ से बचने के लिए इन दो कारणों से ही कंडोम की उत्पत्ति हुई है। लेकिन इससे साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं? अब तो कुछ लोग, पता है, मैंने सुना है कि एक कांटेदार कंडोम भी आने लगा है, क्योंकि कुछ औरतों को नॉर्मली करवाने से मज़ा ही नहीं आता है, तो उसमें जैसे दाने जैसे होते हैं कंडोम के ऊपर, रबड़ के दाने जैसे। जब वो औजार में पहन करके आदमी करता है तो रगड़ से उनको ज़्यादा मज़ा आता है, लेकिन ज़्यादा मज़ा के चक्कर में संक्रमण हो जाता है। ध्यान देना, और दूसरा, पता नहीं इन कंडोम्स के अंदर कुछ ऐसे साल्ट, कुछ ऐसे केमिकल्स के माध्यम से बनाया जाता है या इसमें लगाया जाता है ताकि ये जल्दी खराब ना हो, लेकिन स्त्री पुरुषों के रोगों में, स्त्री पुरुषों के गुप्त अंग में रोग बन जाते हैं, संक्रमण बनने लगते हैं, खुजली पैदा होने लगती है। और धीरे धीरे खुजली जो है नासूर में या कैंसर्स में बदलने लगती है, क्योंकि आप किसी भी जगह अगर खुजली बाहर के अंग पे भी मच रही उसको खुजलाओगे तो खुजलाने में मज़ा तो बहुत आता है, लेकिन लेकिन धीरे धीरे उसमें संक्रमण शुरू हो जाता है अगर आप लगातार खुजली को मिटा नहीं पाए तो, उपचार नहीं किया तो। तो ये अब हमारे जो इंडियन भाई बंधु हैं वो कहेंगे कि गर्भ अगर कि गर्भ ना ठहरे इसके लिए बिना कंडोम के कोई आयुर्वेदा में ऐसा उपाय है? बहुत सारी टेक्निक है, हमने शायद बहुत से वीडियो में बताई भी है, लेकिन शायद जो न्यू व्यूअर्स हैं या फिर जो पुराने हैं जो भूल गए हैं तो उनके लिए भी इस वीडियो में मैं जानकारी दे दूंगा। वीडियो मिस मत करना, स्किप ना करें, क्योंकि फिर आप कहेंगे कि आपने बोला वो हम हमें पता ही नहीं चला। जब आप कूद कूद के वीडियो देखोगे उंगली कर करके तो कैसे दिखाई देगा, कैसे सुनाई देगा कि हमने क्या इंस्ट्रक्शन आपको दिए हैं। और इसी वीडियो में सड़ा हुआ लिंग भी होगा अब खड़ा, वो सब टेक्निक आपको आज बता के जाऊंगा। तो इसमें चर्चा कहाँ चल रही थी? चर्चा चल रही थी जो लोग कहते हैं बिना कंडोम के। देखिए, कंडोम लगा करके आप इधर उधर जो मुंह मारते हैं वो सिर्फ इसलिए मारते हैं क्योंकि तुम्हें लगता है जगह जगह अलग अलग आदमियों से आप अपनी रगड़ करवाओगे, तबला बजवाओगे, किसी का मोटा होगा, किसी का पतला होगा, किसी का छोटा होगा और किसी का लंबा होगा। तो ये सब जो है मुझे लगता है भ्रांतियां हैं। आप अपने मर्द को ही तैयार करिए, और यदि आपके मर्द का, जो महिलाएं वीडियो को देख रही हैं, अगर तुम्हारे आदमी भ्रांतियां हैं, आप अपने मर्द को ही तैयार करिए। और यदि आपके मर्द का, जो महिलाएं वीडियो को देख रही हैं, अगर तुम्हारे आदमी का लिंग छोटा है, पतला है, तो आप हमसे मिलिए, हमारे व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज करिए, हम आपके आदमी को ट्रेनिंग देंगे और उसका मोटा मजबूत लंबा औजार बनवाएंगे। इसके अलावा बैटिंग पावर भी होना चाहिए, माने लंबे समय तक वो बैटिंग कर सके। दो तीन चीज़ें होती हैं। साइज भी लंबा होना चाहिए, उसकी मोटाई भी ठीक होना चाहिए, और साथ में बहुत सारे लोगों के पास ये तो होता है लेकिन जल्दी झड़ जाते हैं, दो चार बॉल पे ही आउट हो जाते हैं, दो चार स्ट्रोक मारे, चोट मारी, दो चार ठोकर मारे, हिट किया और पिट गए, आउट हो गए। तो ये चीज़ बहुत ज़रूरी है, आप इसको मेंटेन करें अपने औजार के लिए। और यदि आपकी महिला के लिए सेक्स में रुचि नहीं है, उसको रुचि नहीं लगती है, तो भी आप हमसे मिलें। वैसे तो मैंने फ्री के बहुत सारे वीडियोस डाल रखे हैं, किंतु मैंने स्पेशली तूफानी तूफानी अल्ट्रा और सुपर तूफानी जैसे पाउडर बनाए हैं पिछले 2020 से कोरोना वायरस के समय पर। मैं उसका नाम नहीं लूँगा, नहीं तो ये ब्लैक लिस्ट में साले यूट्यूब वाले कम्युनिटी वाले डाल देते हैं वीडियो के लिए, फिर वो ज़्यादा लोगों को दिखता नहीं है, नोटिफिकेशन नहीं जाते हैं। तो जो कोरंडी वायरस, माने जिनको कोरंडी वायरस हो गया था, जिन्होंने इस तूफानी चूर्ण को खाया, बहुत लाभ हुआ। दूसरा, जिन्होंने पहले खा लिया उनके लिए इस कोरंडी वायरस का कोई प्रभाव नहीं पड़ा, वो संक्रमित नहीं हुए। इतनी पावर बढ़ जाती है, तीस से पैंतीस बीमारियों को दूर करने वाला है और इससे बैटिंग पावर बहुत तगड़ी जबरदस्त बन जाती है, घोड़े की तरह लंबी बैटिंग, लंबा बैटिंग, औरत की प्यास बुझाने वाला है। साथ में हम पेनिस लिफ्टिंग एक्सरसाइज भी हम ऑनलाइन करवाते हैं, वो ऑनलाइन है। और हठ योग के द्वारा तीन से छः घंटे क्या पूरी पूरी रात आप बैटिंग करें, वो ऑफलाइन कोर्स है, वो भी आप जो है सीख सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपको आना पड़ेगा, पाँच सात दिन हमारे पास रहना पड़ेगा। वह आप कहेंगे कि आपका पता क्या है, देखो पहले आप अपना अपना इंट्रोडक्शन दिया करो, एकदम तुम महात्मा जी की दाढ़ी मत पकड़ा करो कि गुरुदेव कहाँ के रहने वाले हो। लेना देना तो कुछ होता नहीं है बहुत से लोगों को, लेकिन उनकी क्यूरिसिटी होती है, उनकी इच्छा होती है कि महात्मा जी कहाँ के रहने वाले हैं। हो सकता है हमारे ज़िले के पास में रहने वाले हों, तो हम भी कूद के पहुँच जाएंगे महात्मा जी के पास। कूद के तो मेरा पड़ोसी भी मेरे पास नहीं आ पाता है कि गुरुदेव से जब चाहे तो कोई मुझसे मिल ले, मैं पड़ोसियों से भी जो है एक मर्यादा में संबंध रखता हूँ। तो ये सब गलतफहमी बेटा निकाल दो और अपनी क्यूरिसिटी पे कंट्रोल लगाइए। हम कहाँ रहते हैं, कहाँ के रहने वाले हैं, ये सब चीज़ें धीरे धीरे पता चली जाएंगी। जो लोग योग सीखने आते हैं, हठ योग सीखने आते हैं, तो उन लोगों को पता ही है और सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दिया करो। और एक चीज़ और, मैं रेजिडेंशियल आईडी मंगाता हूँ, चाहे तो आप आधार कार्ड अपना दिखाया करो, भेजा करो मेरे को फ़ोटो, या वोटर आईडी कार्ड, या ड्राइविंग लाइसेंस, या पैन कार्ड, कुछ भी गवर्नमेंट ऑथेंटिक कोई भी रेजिडेंशियल हो, तभी मैं आपको प्रॉपर जानकारी यूट्यूब पर, ओ व्हाट्सएप पर दे पाऊँगा। ओके, समझ लीजिए अच्छे से। ऐसे आप कुछ भी पूछेंगे तो हम हर किसी के लिए चैट में जवाब नहीं देते हैं। हाँ, आपको कोई समस्या है, लेकिन अगर आप हमसे कुछ सीखना चाहते हो या कुछ प्रोडक्ट मंगाना चाहते हो तो आपको रेजिडेंशियल आईडी भेजना ही होगा, otherwise no deal. Okay, no messaging, no chatting, no answering और नो क्वेश्चनिंग। एक अपना स्टाइल है, साला चूरन चटनी थोड़े ऐसी चौराहे पे बैठ करके थोड़े बेच रहे हैं, एक अपना स्टाइल है। साले जो गुरु करोड़पति अरबपति होते हैं उनके अंदर तो स्टाइल हो अलग बात है, पैसे की दम पर, लेकिन मेरी जो स्टाइल है, मेरा जो एटीट्यूड है, ज्ञान और कॉन्फिडेंस की दम पर है, प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है। भले ही मेरे पास में व्यवस्थाएं ना हो, लेकिन मेरी जो अवस्था है बड़ी स्ट्रांग है, मेरी जान, समझे आप लोग। तो चर्चा कहाँ चल रही थी? चर्चा चल रही थी कि औजार में संक्रमण है, योनि में संक्रमण है महिलाओं के, तो उससे बचने के लिए आप एक डायरी और पेंसिल उठा लीजिए। पेन उठा लो, पेंसिल का जमाना नहीं, तुम तो पेन चलाते हो, पेंसिल तो अपन लोग बचपन में चलाते थे। उठाइए उसके लिए और लिखिए, जो HIV positive है गारंटी से मैंने ठीक किया है। हमारे मिलने वाले थाईलैंड में गए थे, बड़े पैसे वाले हैं, जज के बहुत करीबी थे, समझ रहे हैं, पीसीएसजे कर रखा था, उसी डिपार्टमेंट में थे। कौन थे, कहाँ के थे, नाम खोलने की जरूरत नहीं, मैं प्राइवेसी भी बना के रखता हूँ, लोगों के सम्मान को सुरक्षित, जान मान, जान और मान की हिफाजत करना मेरा फर्ज है, वही मैं समाज में कर रहा हूँ। तो बेटा चले गए वो, वहाँ पे मसाज कराया, मसाज करा। थाईलैंड में आप जानते ही हैं, वहाँ पर इस तरीके के प्रोस्टिट्यूशन और मसाज थेरेपी के साथ साथ जो है वो लिंग थेरेपी भी देने लगती हैं, हाथ से पकड़ के उसमें भी तेल लगाते हैं। अब जब भैया वैसे भी जो है इंडिया का आदमी, जहाँ सोचने मात्र से इंडिया के आदमी का, मुसलमानों का, हिंदुओं का, पंजाबियों का खड़ा, खड़ा निकल, खड़ा हो जाता है, निकल जाता है पानी। अब वो तेल लगा रही हैं औरतें वहाँ पर, और जब तेल लगा रही हैं तो फिर जोश बन ही जाएगा, तो फिर चढ़ जाते हैं। हालांकि वहाँ की औरतों का इलाज वगैरह चलता रहता है, एक रूटीन चेकअप होता रहता है, लेकिन बहुत सी औरतें रूटीन चेकअप ना कराती हों या मिस हो गया हो, उनको रोग हो गया हो, तो उनके साथ जो है फोड़ा लिंग पर इतनी मोटी गांठ निकल आई, और इतनी मोटी गांठ निकल आई वो डाउन ही नहीं हो रही।
पस निकलने लगा, दिक्कत होने लगे। तो ईश्वर की कृपा से अभी दो, डेढ़ दो साल पहले वो टच में आए हमारे यूट्यूब से और मैंने फ्री में ही उपचार बता दिया। उसके तो मैंने पैसे भी नहीं लिए बिल्कुल, क्योंकि मैं 95 परसेंट चीज़ें जो हैं निःशुल्क ही बांट रहा हूँ और आगे भी बांटूंगा, ठीक है। तो डायरी में आप लिखिए, HIV ads वगैरह कुछ भी हो चिंता ना करो भाइयों, परहेज लिखिए, ओ दवा लिखिए। फिल्टर्ड गोमूत्र, गाय का मूत्र, लेकिन जवान गाय का मूत्र ना हो, जो बछिया होती है एक साल के अंदर की जो बछिया होती है या बछड़ा होता है गाय का, देसी गाय का हो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि तुम सवाल ज़रूर करोगे ये वाली गाय का चल जाएगा, इसलिए पहले ही जवाब दे दे रहे हैं कि देसी गाय का हो तो चलेगा। उस मूत्र को ले लो सुबह के समय में, जब पहली धार उसकी निकल के आए बर्तन में ले लेना, उसके निकलने के बाद में बीच की जो धार हो वो लेना, लास्ट की और पहली थोड़ा स्टार्टिंग का मूत्र नहीं लेना चाहिए, यूरिन। उसको आप छान करके सात बार उसको सूती कपड़े से छानिए और सूती कपड़े को, कॉटन का जो क्लॉथ हो उसको सात तह बनाओ, सात बार ऐसे फोल्ड करो और फिर उससे छानिए। और छान इस तरह से आपको एक ही बार छानना पड़ेगा, डाउन हो जाती है। इस वीडियो में कई सारी चीज़ें बताऊंगा आप, ये तो मैं फार्मूला लिखा रहा हूँ, इसके अलावा और भी चीज़ें आपको मिलेंगी। तो उसके लिए आपको सुबह के लिए एक कप गर्म पानी करिए, एक कप गर्म सौ एम एल गर्म पानी करिए हल्का सा, और उसमें ten M L, five to ten M L, आप पाँच एम एल से शुरुआत कर सकते हैं और टेन एम एल, इससे ज़्यादा नहीं। कुछ बेवकूफ़ लोग जो हैं वो बताते हैं एक एक कप गोमूत्र पीना चाहिए। अरे फटके हाथ में आ जाएगी तुम्हारी। ये कोई ये कोई मजाक बात नहीं है। किसी के स्वास्थ्य को बेहतरीन प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल दोनों तरह की जानकारी आपके पास में हो। चार लोगों के वीडियो को सुन लिया, उन्होंने भी उसी पे गोमूत्र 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 चिकित्सा। मैं मैंने खुद अपनी आंखों के सामने एक व्यक्ति ने किसी ने किसी को राय दे दिया गोमूत्र पी लो, साला जो आधा कप गोमूत्र पी लिया बिना छना हुआ, मेरे सामने गाय का मूत्र लिया था।
और बिना छना हुआ आधा कप पी लिया और छः घंटे के बाद में उसके इतने खुजली मचना चालू हुआ उस आदमी के, इतना खुजली हुआ, फोड़े फोड़े जैसे दरदुरी पड़ने लगा। उसको इंजेक्शन एविल और बैटनीसोल वगैरह के इंजेक्शन वगैरह लगवा के उसको कंट्रोल किया गया। समझ गए ना? तो ये मूर्खता मत करना, ये चुतियापा मत करना इस तरह का। कहीं पढ़ लिया, सुन लिया, गोमूत्र गोमूत्र, हर चीज़ की एक तरीका होता है, है ना, जानकारी प्रॉपर होना चाहिए। फिर जब आप इसको सुबह को लेंगे गर्म और एक घंटे तक का खाएंगे पिएंगे नहीं, परहेज ये है तला भुना कम से कम लेंगे, ना के बराबर। अगर परहेज कर लो तो ज़्यादा अच्छा है, जीवन बचाना चाहते हो तो। मार्केट का जंक फूड जो है, फास्ट फूड है, बर्गर है, पिज़्ज़ा है, इन्होंने ही तो तुम्हारी माँ बहन एक की है। चार पैसे क्या आ गए तुम्हारे पास में, तुम तो बौरा गए, पगला गए, है ना। कहीं भी होटल में जाके ऑर्डर कर दिया बड़े स्टाइल में, अपनी गर्लफ्रेंड को, बॉयफ्रेंड को लेके गए, अरे पिज्ज़ा ले आना कि लोड़ा लहसुन ले आना है, क्या है ये? तो यह है कहानी। तो अपनी औकात में रहो, जितनी प्रकृति के पास में रहोगे, जितना सादा सिंपल खाओगे, उतने ही चमकदार बनोगे, तुम ताकतवर बन के रहोगे। समझ रहे हो ना? बंदर क्या तड़का लगा के खाता है, हैं? घोड़ा कौन सा तड़का लगा के खाता है? इन उल्टी सीधी चीजों ने हमारी तुम्हारी माँ बहन एक कर रखी है बेटा, इसमें कोई डाउट नहीं। मैं भी उसी में हूँ, हमारे भी माँ बाप ने उल्टा सीधा खिलाया होगा, क्योंकि जब ज्ञान नहीं है तो फिर आप क्या करेंगे? और ज्ञान मिलता है साधु महात्मा ज्ञानी महापुरुषों से। अब तुम ज्ञानियों की बात सुनोगे नहीं, इधर उधर बैठोगे, रंगबाजी करोगे, जो मिला वो ठूस लिया, समोसा ही ले आइए, कुछ नहीं पकौड़ा ले आइए, ब्रेड पकौड़ा ले लीजिए, कचौड़ा ले लीजिए। अब कचौड़ा को हजम करने के लिए सालो दही तो ले नहीं रहे हो, छाछ तो ले नहीं रहे हो, कसरत तो कर नहीं रहे हो, फिर कह रहे हो कि मेरा पेट लटक रहा है, मैं औरत के पास जाता हूँ बाबा मेरा झड़ जाता है बहुत जल्दी। अब बाबा क्या करें, बाबा का औजार डालोगे क्या अपनी औरत की उसमें जा करके? बताइए बाबा क्या करें? बाबा थोड़े बैटिंग करेंगे। अरे इसीलिए तो मैं यूट्यूब पे इतनी वीडियो डाल रहा हूँ ताकि जागरूकता आ जाए। मैं कहता हूँ संसार को हिलाने वाले बहुत पैदा होते हैं, लेकिन संसार को जगाने वाले थोड़े ही आते हैं। और इस लाइन में लोगों को बड़ी शर्म और डर लगती है। मुसलमानों के, सरदारों के, हिंदुओं के जो धर्म के ठेकेदार हैं, जो लाखों से पाँच पाँच लाख, पच्चीस पच्चीस लाख रुपए जो एक एक प्रोग्राम के लेते हैं प्रवचन के, ऐसे लोग भी इस सब्जेक्ट पर लोगों की समस्याओं पर बोलने की क्षमता या औकात नहीं रखते हैं। उस चीज पर प्रभु ने हमको भेजा है, ऊपर वाले ने। समझ रहे हैं ना आप कि कॉन्फिडेंस के साथ, अनुभव के साथ लोगों की समस्याओं पे काम करो, क्योंकि लोग गुप्तांग से कमजोर या बेकार या संतुलित हो रही है उनकी ऊर्जा, आत्महत्या जैसे विचार, गृह कलेश, ये सब इसी की देन होते हैं अधिकांशतः। फेलियर हैं आप, फेलियर हो रहे हैं आप बैटिंग में। तो करना क्या है, इस गोमूत्र को आप इतना लेंगे और पी लेंगे, एक घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं है। और मूंग, मूंग की दाल छिलके वाली और गेहूं का दलिया वन फोर्थ के अनुपात से लेंगे। चार मुट्ठी अगर गेहूं का दलिया है तो एक मुट्ठी उसमें मूंग की दाल भी होना चाहिए, वो आप लेंगे। और गाय का ही अगर छाछ मिले, मट्ठा मिले, दही मिले मत के, उसका भी सेवन आप कर सकते हैं। मैं छोटी-छोटी बात बता रहा हूँ। अगर आप पर्सनली मेरे से ट्रीटमेंट कराएंगे तो मैं उसकी चार्ज लूँगा, फीस लूँगा। इस समय मैं वो बातें बता रहा हूँ जिससे किसी को साइड इफेक्ट ना हो और काम की बात लोगों तक पहुँच जाए, जो घर बैठे अपना उपचार कर सके। इसको लिया और इसको लेने के बाद फिर क्या करना है, फिर आपको क्या करना है, एक आपको तेल बनाना है। ओके, तेल बनाना है। वो तेल क्या, 50 ग्राम नीम की पत्तियों की चटनी बनाइए, द, उसमें 10 ग्राम हल्दी पाउडर मिला लो, ओरिजिनल होना चाहिए, मार्केट का नहीं, गांठों वालों को पीस के रख लो हल्दी पाउडर। और उसमें 5 ग्राम तूतिया डाल लो। तूतिया गूगल पे लिखोगे सब आ जाएगा, उसके अलग-अलग साइंटिफिक नाम भी आ जाएंगे। आप हिंदी में लिखना तूतिया का फोटो दिखाओ, इसके फायदे। तूतिया जिसको नीला थोता भी कहते हैं आयुर्वेदा के अंदर, 5 ग्राम वो मिला दो और 200 ग्राम तिल का तेल, ओके, तिल के तेल में इस चटनी को, इन सब चीज़ों को, 2-3 जो आइटम है इनको भूनिए, बढ़िया से भूनिए, भूनो इनको, काला कर दो इनके लिए हल्की आग पर, और फिर कपड़े से सूती से छान के इसको ठंडा होने पर रख लो कांच के बोतल में। साला कुत्ता कहाँ रो रहा है, है? तो कहने का तात्पर्य यह है धारा को भंग कर दिया कुत्तों की लड़ाई। तो कहने का तात्पर्य यह है, इस तेल को सुबह दोपहर शाम आप अपने गुप्तांग पे लगाइए। ये बाहर की प्रक्रिया है। अब एक अंदर की और प्रक्रिया आपको बताते हैं। अंदर की प्रक्रिया क्या है कि ये तो मैंने सुबह को खाली पेट आपको बताया है गोमूत्र वाला उपचार, और आपको शाम के लिए इसको लेना है। शाम को पाँच से छः बजे, माना खाना खाने से दो घंटे पहले शाम रात वाला भोजन। और रात वाले भोजन के बाद में आपको क्या लेना है? रात वाले भोजन के बाद में आपको एक गिलास दूध लेना है और उसमें बैद्यनाथ कंपनी का पाँच बूंद लौंग का तेल डाल देना है, उसको पीना है आपको। हल्का चीनी डाल सकते हैं चाहे तो, या फिर ऐसे ही लो तो, तो भी कोई दिक्कत नहीं। ओके, यदि किसी को दूध सूट नहीं होता है, उल्टी होने लगती है, क्योंकि माँ बाप साली चाय पिलाते हैं बच्चों के लिए, दूध तो पिलाते नहीं है। अगर उल्टी होती है, एलर्जी होता है या पेट में दर्द होता है, तो फिर क्या करना है, एक गिलास दूध में एक चौथाई चम्मच ड्राई जिंजर का पाउडर डाल के उसको खौलाइए, तो आपकी ये एलर्जी खत्म हो जाएगी, जो जिनको दूध हजम नहीं होता या उल्टी हो जाता है। समझ रहे हैं ना आप लोग मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ओके, तो आप इस तरह से दूध का प्रयोग कर सकते हैं। उसमें पांच बूंद वो जरूर डालना है। अगर दूध से बिल्कुल ही तुमने कसम खा लिया कि मैं दूध नहीं पीऊंगा जिंदगी भर, अपनी माँ की कसम खा ली, अपने बाप की खा ली है, या अपने आप से कमिटमेंट किया है, कोई बात नहीं, आप एक गिलास पानी को गर्म करेंगे, उसमें दस बूंद लौंग के तेल डालेंगे फिर। लेकिन फिर ये मत कहना मेरे अंदर एनर्जी कम हो रही है, क्योंकि एनर्जी को मेंटेन करने के लिए दूध के साथ में दवा का लेना जरूरी होता है। या फिर आपको ऐसे फ्रूट खाने होंगे जिनके अंदर चिपचिपाहट ना हो, जैसे केला आदि, कटहल की सब्जी, भिंडी, एटसेट्रा एटसेट्रा। ठीक है, आप ये प्रयोग करिए। तेल, तेल का प्रयोग दो बार करना है आपको, सुबह रात में सोने से पहले और सुबह के। हाँ, साबुन का प्रयोग कौन सा करना है आपको? आपका जो साबुन आ रहा है उनसे भी कई तरीके के ऐसे ऐसे कंपनी साबुन बना रही है सुंदरता के नाम पर, सुंदरता बढ़ेगी कि ये बढ़ेगा, घंटा बढ़ेगा, घंटी बढ़ेगी। उनमें ऐसी चीज़ें डाली जाती हैं ताकि आप जो कास्टिक ज़्यादा हो, जो आपकी चमड़ी को सफ़ेद करने के चक्कर में इन्फेक्शन हो जाता है। कुछ लोग गोरा होने के चक्कर में कालेपन को मिटाने के लिए रगड़ रगड़ के खूब नहाते हैं। अब ये नहीं समझते हैं भगवान ने, ऊपर वाले ने जब कालिया बनाया है तो तुम पीलिया क्यों बनना चाहते हो?
ये उपाय हो गया, ठीक है ना। इसके अलावा यदि आप तूफानी चूर्ण को भी इसके साथ में चलाएंगे तो बहुत जल्द आप इन बीमारियों से निकल जाएंगे। फ्री वाली चीज़ें भी है मेरे पास, पैसे वाली भी है। अब आप जैसा अपना भला करना चाहो वो कर लो। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करना, महिलाओं के लिए भी ये वीडियो है जिन महिलाओं को इस तरीके की दिक्कत है। देखिए मैंने तेल बताया आपके लिए, गोमूत्र वाला प्रयोग बताया मैंने, आपके लिए दूध के साथ प्रयोग बताया मैंने, इसमें परहेज भी हल्का फुल्का बता दिया, बीड़ी सिगरेट गुटखा ये सब बंद करना होगा बेटा, ये चीज़ें ध्यान रखना अगर ज़िंदगी को बचाना है, शरीर को, समझ रहे हैं ना। और चिपचिपाहट वाले पदार्थों को त्याग देना, चावल में भी चिपचिपाहट होती है, तले भुने से भी बचाव रखना है। तो फिर खाएं क्या, सादा सिंपल खाओ अगर ज़िंदगी और सेहत प्यारी है तो। ये मैंने बता दिया। और इसके साथ में यदि आप पैसे वाला प्रोडक्ट मंगा सकते हैं तो तूफानी या अल्ट्रा तूफानी या सुपर तूफानी मंगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ओके। लेकिन अपना रेजिडेंशियल आईडी प्रूफ भेजना ही होगा। और ये सवाल कि गुरुदेव आप कहाँ रहते हैं, इस तरीके के बेहू-, बेहुदा सवाल मत लिखा करो। अरे हम कहाँ रहते हैं उससे क्या लेना देना, हमारे वीडियो को देख, हमारी, हमारे, हमारा इंटेंशन, हमारी एबिलिटी, हमारी पर्सनालिटी, हमारा कमिटमेंट ही हमारा एड्रेस है। और हम अपना एड्रेस उनको बुलाते हैं जो योग सीखने आते हैं। कुछ लोग कहते हैं बाबा हम आपसे मिलना चाहते हैं। अरे मिल के क्या बाबा की दाढ़ी के बाल खींचोगे, क्या खींचोगे, क्यों मिलना चाहते हो? टाइम वेस्ट अपना मत करो, मेरा मत करो, वहीं रह करके अपना इलाज करो। और चार पैसे हैं तो बाबा के पास में, महात्मा जी के पास आने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, अपना एड्रेस भेजना पड़ेगा। जब आप अपॉइंटमेंट ले लेंगे, अपॉइंटमेंट का फीस होगा प्रॉपर, किस काम से आ रहे हो, कितने दिन हमारे पास रुकना चाहते हो, वो सब तुम्हारे लिए बताना होगा। उसके हिसाब से तुम्हें चार्ज देना होगा, उसके हिसाब से हम आपके लिए फिर एड्रेस देंगे, तब आपका रिजर्वेशन होगा, तब हम तक पहुंचोगे। यह है पूरा फंडा। ओम शांति, ओम क्रांति। वीडियो को जनहित में अधिक से अधिक शेयर करें। ये कोई सस्ते महाराज नहीं है, भले ही हमारी पहचान कम है तो क्या हुआ, लेकिन हमारे इरादे बहुत बुलंद हैं और इन इरादों से ही जो है सब कुछ होगा। समझ रहे हैं ना आप? ये मत सोचो सस्ते गुरु हैं ये मेरे। मैं अगर तुम्हारे लिए न-, परोपकार की भावना से तुम लोगों को मैं ज्ञानवर्धक वीडियो भेज रहा हूँ, तो इससे आप ये ना सोच लो घर बैठ करके कि गुरु जी से मिलना इतना ही आसान है, बड़ा महंगा मूल्य चुकाना होता है। ओम शांति, ओम क्रांति।